गढ़वा, palamu और latehar जिला की ताजा तरीन खबरों के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं।
राष्ट्रीय पोषण माह के तहत पोषण जागरूकता अभियान कार्यक्रम के तहत विशुनपुरा एवं नगर उंटारी प्रखंड में पोषण, स्वच्छता एवं एनीमिया के संदेश के साथ आयोजित किया गया। पोषण अभियान की थीम संतुलित भोजन स्वस्थ जीवन है। सहिया एवं सेविका के द्वारा पोषण के तहत जागरूक करने हेतु बच्चों और स्त्रियों को संदेश देते हुए बताया कि अधिकांश रोगों की जड़ कुपोषण ही है। स्त्रियों में घेघा रोग अथवा बच्चों में सूखा रोग या रतौंधी और यहाँ तक कि अंधापन भी कुपोषण का ही दुष्परिणाम है। कुपोषण बच्चों को सबसे अधिक प्रभावित करता है। यह जन्म के बाद या उससे भी पहले शुरू हो जाता है और 6 महीने से 3 वर्ष की आयु वाले बच्चों में तीव्रता से बढ़ता है। सबसे भयंकर परिणाम इसके द्वारा होने वाला आर्थिक नुकसान है। कुपोषण से बचाव के लिए खाद्य पदार्थ जैसे फल और सब्जियां, दूध, पनीर, दही, मक्खन, चावल, आलू, हरी पत्तेदार सब्जियां और स्टार्च के साथ प्रोटीन से भरपूर खाद्य पदार्थ, मांस, मछली, अंडे, बीन्स, वसा तेल, नट, बीज आदि पर्याप्त मात्रा में आवश्यक है। राष्ट्रीय पोषण मिशन की अभिकल्पना नीति आयोग द्वारा राष्ट्रीय पोषण रणनीति के तहत की गई। इस रणनीति का उद्देश्य वर्ष 2020 तक कुपोषण मुक्त भारत बनाना है। पोषण थाली एवं पोषण माला के विषय में बताया गया कि 5 परिवार को न्यूनतम आवश्यक सब्जी एवं स्थानीय फलों की प्राप्ति हेतु पोषण वाटिका मॉडल को गांव में स्थापित करने के लिए प्रेरित किया गया। सब्जियों में आयरन, कैल्शियम एवं विटामिन की भरपूर मात्रा पाई जाती है। सब्जियां का मुख्य स्रोत होती है और विटामिन के की मात्रा सभी सब्जियों में उपस्थित होती है। शरीर में विटामिन के की पर्याप्त मात्रा मौजूद होने से हड्डी की बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं। हरी और पत्तेदार सब्जियां महिलाओं को कूल्हे के कैंसर से बचाती है। पत्तेदार हरी साग सब्जियां शरीर के उचित विकास एवं अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक होती है, क्योंकि इसमें सभी जरूरी पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। हम कई तरह की हरी सब्जियां को खाते हैं। इनमें पालक, बंद गोभी, ब्रोकली, मेथी, सहजन की पत्तियां और पुदीना आदि। पत्ते वाली सब्जियों में आयरन की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। हरी पत्तेदार सब्जियों में कैल्शियम, बीटा कैरोटीन एवं विटामिन सी भी काफी मात्रा में पाई जाती है। प्रतिदिन भोजन में हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन एनीमिया को रोकने में सहायक होता है। सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के समक्ष पोषण सखियों को पौधे वितरित एवं पौधे को लगाने की प्रक्रिया की गई। जिला समाज कल्याण विभाग की ओर से पोषण माह से संबंधित लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए जागरूकता रथ का संचालन गांव-गांव एवं सुदूरवर्ती इलाकों तक प्रचार प्रसार किया जा रहा है।